ओम गण श्री महागणेशाय नमः। radhe radhe दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, सावन मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को सावन पुत्रदा एकादशी का व्रत रखा जाता है। यह व्रत भगवान विष्णु maa laxmi जी को समर्पित होता है। इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु maa laxmi का पूजन करने से सभी सुखों की प्राप्ति होती है। संतानहीन दंपतियों को यह व्रत अवश्य ही करना चाहिए। इस व्रत को करने के प्रभाव से सुयोग्य संतान की प्राप्ति होती है। संतान के जीवन में जो कष्ट चल रहे होते हैं वह भी दूर हो जाते हैं और संतान का जीवन सुखमय बनता है। मान्यता के अनुसार सावन पुत्रदा एकादशी का व्रत रखने से अज्ञानी को भी ज्ञान प्राप्त होता है और वे भी विद्वान बनते हैं। जो दरिद्र हैं, निर्धन हैं, उन पर साक्षात maa laxmi की कृपा प्राप्त होती है। उनके जीवन में धन की कमी दूर हो जाती है। दोस्तों, सावन पुत्रदा एकादशी पर इस दिन सावन सोमवार व्रत का संयोग भी बन रहा है, क्योंकि इस दिन सावन माह का आखिरी सोमवार होगा, जो कि 8 अगस्त को है। इसलिए इस बार सावन पुत्रदा एकादशी और सावन के आखिरी सोमवार का व्रत एक साथ रखा जाएगा। इस दिन व्रत करने से भगवान विष्णु maa laxmi जी के साथ ही भगवान शिव माँ पार्वती की भी असीम कृपा प्राप्त होगी और जीवन में चली आ रही बड़ी से बड़ी परेशानी दूर हो जाएगी, मनचाहा वरदान प्राप्त होगा। साथ ही ग्रह नक्षत्रों की विशेष स्थिति की वजह से सावन पुत्रदा एकादशी पर विशेष संयोग का निर्माण भी हो रहा है। इस एकादशी पर पद्म योग और रवि योग के साथ ही इंद्र योग भी बन रहा है। यह शुभ योग शिव जी और विष्णु जी की पूजा के लिए खास माने जाते हैं। इन शुभ योग में किए गए पूजन का लाभ कई गुना बढ़ जाता है। पद्म योग में भगवान विष्णु का पूजन करने से भक्तों को सभी पाप कर्मों से भी मुक्ति मिल जाती है। इन दिव्य और दुर्लभ संयोग में किए गए उपाय बहुत ही जल्द अपना असर दिखाते हैं और शुभ फल प्रदान करते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको सावन के आखिरी सोमवार और एकादशी के इस शुभ संयोग पर करने वाला एक बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को करने से भगवान श्री हरि विष्णु maa laxmi जी के साथ ही भगवान शिव माँ पार्वती की भी असीम कृपा प्राप्त होगी। दुख और दरिद्रता का नाश हो जाएगा। भगवान की कृपा से जीवन में चली आ रही समस्याएं दूर होंगी। जीवन भर धन की कमी नहीं होगी। घर में सुख समृद्धि आएगी और अटके हुए काम भी बनने लग जाएंगे। कार्यों में बाधाएं उत्पन्न करने वाली नकारात्मक ऊर्जा नष्ट हो जाएगी और सकारात्मक ऊर्जा का प्रसार होगा।
दोस्तों, उपाय करने के लिए सबसे पहले स्नान का स्वच्छ वस्त्र धारण करें। हो सके तो लाल, पीले, हरे, गुलाबी या फिर नारंगी रंग के कपड़े पहनकर पूजन करें। इन्हें शास्त्रों में शुभ रंग कहा गया है और शुभ रंग के वस्त्र पहनकर पूजन करने से सौभाग्य में वृद्धि होती है। पूजन करने के लिए अपने मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं। सबसे पहले भगवान श्री गणेश को प्रणाम कर भगवान विष्णु maa laxmi जी को प्रणाम करें, फिर भगवान शिव माँ पार्वती को प्रणाम करें। अब आप एक दीपक लें और इस दीपक में आप रुई की बाती लगाएं। हो सके तो दीपक में शुद्ध घी भरें। अगर शुद्ध घी ना हो तो आप अन्य घी या तेल जिससे भी आप अपने मंदिर में दीपक जलाते हैं वह आप इस दीपक में भर सकते हैं। इस उपाय को करने के लिए आपको अलग से दीपक जलाने की जरूरत नहीं है। आप अपने मंदिर में सुबह और शाम के समय जब दीपक जलाते हैं वह दीपक जलाकर भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। दीपक जलाने के पश्चात अब आप भगवान जी को हल्दी कुमकुम से तिलक करें। तिलक करने के पश्चात दोस्तों अब आप दो अलग-अलग प्लेट लें और दोनों प्लेट में थोड़ा-थोड़ा फल मिष्ठान रखें। फल मिष्ठान ना हो तो आप शक्कर रखें। पूजन के समय भगवान को भोग अवश्य ही लगाना चाहिए। भोग लगाने से घर में सुख समृद्धि आती है। आपको दो अलग-अलग प्लेट में भोग इसलिए लेना है क्योंकि एक प्लेट में आपको तुलसी का पत्ता रखना है। शास्त्रों के अनुसार भगवान विष्णु जी तुलसी पत्र के बिना भोग को स्वीकार नहीं करते और वहीं भगवान शिव और भगवान श्री गणेश के पूजन में तुलसी पत्र का इस्तेमाल नहीं किया जाता। इसलिए तुलसी का पत्ता रखकर आपको भगवान विष्णु maa laxmi जी को भोग लगाना है और दूसरी प्लेट जिसमें तुलसी पत्ता नहीं है उससे आपको भगवान श्री गणेश, भगवान शिव, माँ पार्वती, उनके पूरे परिवार को भोग लगाना है। भोग लगाकर भगवान जी से भोग स्वीकार करने की प्रार्थना करें। दोस्तों, अब आप एक साबुत फूल वाली लौंग लें। इस लौंग को आप भगवान जी के चरणों से लगाएं, फिर अपने दोनों हाथों के बीच में इस लौंग को दबा लें। लौंग हाथ में दबाकर अब आप भगवान जी से पूजन स्वीकार करने की प्रार्थना करें। जाने अनजाने में की गई सभी गलतियों की क्षमा मांगें। इस तरह प्रार्थना करने के पश्चात दोस्तों अब आप इस लौंग को इस दीपक में डाल दें। दीपक में लौंग डालने के पश्चात अब आप सबसे पहले भगवान श्री गणेश को प्रणाम कर भगवान विष्णु maa laxmi जी को प्रणाम करें और फिर भगवान विष्णु जी के द्वादश मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करें।
इस मंत्र का आपको 108 बार जाप करना है। अगर तुलसी की माला हो तो आप उस पर यह जाप करें, नहीं तो अन्य किसी भी माला पर आप इस मंत्र का जाप कर सकते हैं या उंगलियों पर भी गिनकर कर सकते हैं। भगवान विष्णु जी के इस द्वादश मंत्र का जाप करने से भगवान विष्णु अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त करने के लिए गीता जी का पाठ करना, श्रीमद् भगवत गीता का पाठ करना और विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना बहुत फलदायी बताया गया है। लेकिन दोस्तों, सबसे सरल पूजन है ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करना। इस मंत्र का जाप करने से भगवान विष्णु की असीम कृपा प्राप्त होती है और भगवान विष्णु अपने भक्तों को मनचाहा वरदान देते हैं। भगवान विष्णु के सभी भक्तों को रोजाना इस मंत्र का जाप अवश्य ही करना चाहिए। इस मंत्र का जाप करने से भगवान विष्णु के साथ ही धन की देवी maa laxmi की भी कृपा प्राप्त होती है और घर में सुख समृद्धि आती है। भगवान विष्णु maa laxmi का पूजन करने के पश्चात अब आप भगवान शिव माँ पार्वती का पूजन करें। इसके लिए आप ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। जैसा कि हम हर वीडियो में बताते हैं, महिलाओं को नमः शिवाय मंत्र का जाप करना है। जाप करने के पश्चात दोस्तों, अब आप इस दीपक को उठाएं और दीपक उठाकर इससे भगवान विष्णु maa laxmi जी की, भगवान शिव माँ पार्वती की आरती अवश्य ही उतारें। आरती उतारते समय या तो आप आरती पढ़ सकते हैं या फिर आप इन्हीं मंत्रों का जाप करते हुए भी आरती उतार सकते हैं। आरती उतारने के पश्चात दोस्तों, अब आप भगवान जी को प्रणाम करें और आपके जीवन में जो भी समस्या चल रही है वह सभी समस्या आप भगवान जी के सामने कहें और समस्या को दूर करने की प्रार्थना करें। आपकी पढ़ाई संबंधी समस्या हो, व्यापार संबंधी समस्या हो या विवाह संबंधी समस्या हो, जो भी समस्या है उसे आप भगवान जी के सामने कहें और समस्या को दूर करने की प्रार्थना करें। दोस्तों, आज के दिन इस तरह भगवान विष्णु maa laxmi जी के साथ भगवान शिव माँ पार्वती का पूजन करने से जीवन में चली आ रही बड़ी से बड़ी समस्या दूर हो जाती है, नकारात्मक ऊर्जा नष्ट होती है, देवीय शक्तियां साथ देने लगती हैं, जिससे अटके हुए कार्य भी बनने लग जाते हैं। भगवान लक्ष्मी नारायण, भगवान शिव पार्वती की कृपा से मनचाहा वरदान प्राप्त होता है और जीवन में खुशियां आती हैं। इस उपाय को करने के बाद आप देखेंगे कि आपके जीवन में जल्द ही अच्छे बदलाव आने शुरू हो जाएंगे। आपके अटके हुए कार्य भी बनने लग जाएंगे और कार्यों में सफलता मिलेगी, घर में सुख समृद्धि आएगी। शास्त्रों के अनुसार इस तरह पूजन करने से भगवान जी पूजन को अवश्य ही स्वीकार करते हैं और अपने भक्तों के कष्टों को दूर करते हैं।
इस उपाय को वैसे तो आप किसी भी समय कर सकते हैं, लेकिन एकादशी पर संध्या बंदन रात्रि जागरण का विशेष महत्व होता है और भगवान शिव जी को भी प्रदोष काल अत्यधिक प्रिय है। उस काल में किया गया पूजन भगवान शिव जल्द ही स्वीकार करते हैं। इसलिए हो सके तो इस उपाय को आप संध्या काल सूर्यास्त के बाद ही करें। उपाय करने के बाद आप अपने मस्तक पर भी हल्दी कुमकुम से तिलक करें। आपने भगवान जी को जो भोग लगाया है उसे प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। दीपक में ये जो लौंग है, इसको आप दीपक में ऐसे ही रहने दें। जब दीपक पूरी तरह से जलकर शांत हो जाए, उसके पश्चात आप इस लौंग को उठाएं और किसी साफ स्थान पर लगे हुए पेड़ पौधे की जड़ में गाड़ दें। जैसे कैक्टस का पौधा है, एलोवेरा वगैरह का है, तो वहां पर आप ना दबाएं। आप तुलसी जी का पौधा या किसी कोई भी अन्य पौधा हो जिसमें कांटे ना हो, आप उसकी जड़ में इसको गाड़ सकते हैं। या घर के पास कहीं शुद्ध बहते हुए जल का स्रोत है, कोई नहर वगैरह है, तो आप वहां पर भी इसको विसर्जित कर सकते हैं। दोस्तों, इस शुभ संयोग पर इस आसान से उपाय को कर इससे लाभ अवश्य ही प्राप्त करें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और यूजफुल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। Thanks for watching. Radhe Radhe. जय शिव शंकर।